StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, a very good evening to all of you. मेरा नाम है चंदन शर्मा और study iq के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हिस्ट्री हमारे सिलेबस का यूपीएससी हो या स्टेट सिविल सर्विसेज हो, तो हिस्ट्री एक बहुत क्रूशियल कंपोनेंट रहता है। प्रीलिम्स या मेंस दोनों में इसकी बहुत वैल्यू रहती है, चाहे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखें या फिर सिलेबस को देखें, दोनों से हमें पता लगता है कि history is very important. Now within history modern history important है और मॉडर्न हिस्ट्री में भी फ्रीडम स्ट्रगल इंपॉर्टेंट है। And within freedom struggle Congress के सेशंस बहुत क्रूशल रहते हैं। हर साल आप एक आधा क्वेश्चन इस पर्टिकुलर डोमेन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, चाहे स्टेट हो या यूपीएससी, ये सवाल बन जाते हैं इस पे। और पिछले काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप देखोगे तो वो कांग्रेस के सेशंस के ऊपर पूछ लिए जाते हैं। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सारे कांग्रेस के सेशंस को बड़े ही प्रिसाइज, कंसाइज्ड, होलिस्टिक और क्रिस्प तरीके के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे, कवर करेंगे, कुछ एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करेंगे और मेरा पूरा यकीन है कि इस वीडियो के एंड में जाके आप बहुत कुछ गेन करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको फटाफट से बता दूं कि कांग्रेस सेशंस को अगर हमने समझना है तो इसको समझने का तरीका है कि इसके बारे में जो चीज़ें हमें पता होनी चाहिए उसको हम डिवाइड कर देंगे। तो कांग्रेस के बारे में हम कैसे देखेंगे कि सबसे पहले तो जिस तरीके से इसको एस्टैब्लिश किया गया था, the way it was established, उससे रिलेटेड कुछ डिबेट्स हैं, कुछ क्रूशियल कंपोनेंट या क्रूशियल फैक्ट्स हैं, वो हमें पता रहने चाहिए। अलॉन्ग विद that, ठीक है, after covering this there are some very salient aspects of the first session of Congress. Congress का बर्थ हुआ, पहला सेशन हुआ, बॉम्बे में हुआ था, उससे जुड़े हुए कुछ बहुत क्रूशियल फैक्ट्स हैं, सवाल उस पर भी पूछा जा सकता है, ठीक है। बाकी सेशंस भी इंपॉर्टेंट रहे हैं, लेकिन पहला सेशन सबसे ज़्यादा एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस हम इसको देंगे, तो इसके पहले सेशन की भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, रिवाइज करेंगे। इसी के साथ साथ we will focus on landmark session of Congress, ठीक है। अब देखो इतने सारे सेशंस हुए हैं, यूपीएससी को भी पता है कि it's not, it might not be practically possible कि आप हर एक सेशन में क्या हुआ था, कौन प्रेसिडेंट था, कौन नहीं था, किस वेन्यू में हुआ था, ये याद रखें। तो हमारा फोकस रहेगा लैंडमार्क सेशंस ऑफ कांग्रेस के ऊपर ज्यादा, सबसे ज्यादा लैंडमार्क सेशंस के ऊपर हम फोकस करने वाले हैं। फॉर एग्जांपल सूरत सेशन, हम सब जानते हैं कांग्रेस में जब स्प्लिट आया था तो वो सूरत में आया था, तो सूरत सेशन से जुड़ी हुई बहुत खास बातें और बड़ी एक अनोखी बात आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। सूरत सेशन में स्प्लिट से जुड़ी हुई एक ऐसी बात है, एक ऐसा राज है जो इतिहास के पन्नों में ना दबा हुआ है, ठीक है। कांग्रेस जो नॉन वायलेंट एक तरीके से खुद को कहती थी उस टाइम पे, तो सूरत सेशन में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वजह से जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो नाराज हो गए थे, ठीक है। ये बातें कम डिस्कस होती हैं, तो यहाँ पर आपको वो पता लगने वाला है। सो सूरत सेशन के बारे में do see what interesting thing you are going to know, ठीक है, बहुत जल्द भी डिस्कस करेंगे। और कुछ और छोटे मोटे सेशंस या अगर इंपॉर्टेंट हैं तो उसके वेन्यू, उनके प्रेसिडेंट्स, ये हमें थोड़े से पता रहने चाहिए, ठीक है। तो हैविंग सेड that, हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं फटाफट आप सभी को बताना चाहता हूं कि जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी में नए हैं उनको एक्साइटमेंट बहुत रहती है, ठीक है, and that is good, you have the energy. आप इस एनर्जी को अगर सही डायरेक्शन में चैनलाइज करें तो आप अपने पहले अटेम्प्ट में आईएएस एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। एंड नेवर थिंक कि ये पहले अटेम्प्ट में निकलता नहीं है, निकलता है, लेकिन एनर्जी को सही डायरेक्शन में डालना है। अब इसमें गलती ये होती है कि कई बार हमें सिलेबस की प्रॉपर नॉलेज नहीं होती, हम पढ़ते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, पिछली चीज़ को रिवाइज नहीं करते, आंसर राइटिंग करते हैं तो कोई इवेल्युएट करने वाला नहीं है, कोई डाउट अगर बीच में आ जाता है तो कोई उसको सॉल्व करने वाला नहीं है, डीमोटिवेशन आती है, कोई उठाने वाला नहीं है। इस सारी चीज़ों का दोस्तों सोल्यूशन है, और वो सोल्यूशन है टीम study iq का P2I programme. इस P2I programme में प्रीलिम से लेकर Interview तक सभी स्टेजेस का ध्यान रखा जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ फाउंडेशन कोर्स करवा दिया और प्रीलिम्स का अलग से क्रैश कोर्स लो, नहीं, आपको प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स फ्री मिलेगा इसके साथ, ठीक है, अलग से एनरोल करने की जरूरत नहीं है। बुक्स फ्री मिलेंगी इसके साथ, कोई अलग से एनरोल करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेंस का आंसर राइटिंग प्रोग्राम, मेंस का क्रैश कोर्स, उसकी वीडियो, सब कुछ वो भी फ्री रहेगा। And not only this, pre की जो टेस्ट सीरीज होती है ना, उसमें वीडियो सोल्यूशंस भी हम प्रोवाइड करते हैं अलॉन्ग विद पीडीएफ। तो ये इतने सारे अच्छे फीचर्स हैं, इस सारे के सारे आपको इस ऑल इंक्लूसिव बैच में मिलेंगे। इसमें आप सभी प्यारे बच्चों के लिए एक और खास चीज़ हमने रखी है कि देखो यार, हम मेरिट की कदर करते हैं, सिंसियर बच्चों की हमें बहुत चिंता रहती है और कदर रहती है कि अगर सिंसियर बच्चे प्रीलिम्स निकालते हैं तो कई बार क्या होता है कि उनको मेंस का सही रास्ता नहीं दिखता, और उस वजह से इतनी मुश्किल से 6 लाख में से सिर्फ 13,000 मेंस लिखते हैं, और उसमें से अगर उनको सही डायरेक्शन ना मिले तो मेहनत मतलब इट कुछ होता नहीं है उसका। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हमने डिसाइड किया कि जो बच्चे इस प्रोग्राम में एनरोल्ड हैं और जिन्होंने 2024 का प्रीलिम्स क्लियर करेंगे, उनको हम दिल्ली एनसीआर में फ्री ऑफ कॉस्ट उनका रहना सहना सब कुछ यहाँ पे हम स्पॉन्सर करेंगे। हमारे हॉस्टल फैसिलिटी में आप रहोगे और टीचर्स की पर्सनल अटेंशन आपको दी जाएगी, जिससे कि आपके मेंस के क्लियर होने के चांसेस एक्सपोनेंशियली राइज हो जाएंगे। सो ये कोर्स में आप एनरोल कर सकते हैं। इसकी डेट्स एनरोलमेंट की स्टार्ट हो चुकी है। दो बैचेस हम स्टार्ट कर रहे हैं, 20 मई और 25 मई को। 20th मई 8 AM का बैच रहेगा मॉर्निंग राइजर्स के लिए, ठीक है, अर्ली राइजर्स के लिए, और शाम 6 बजे का बैच भी है 25th मई से जो स्टार्ट होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको इसके लिंक्स मिल जाएंगे। एंड देखो यार, देखो अच्छी चीज जो है ना, सोना जो है वो महंगा ही होता है, ठीक है। सोना और पित्तल इनमें फर्क होता है, सोना और तांबे में फर्क होता है, तो सोना महंगा रहता है, तो अच्छी चीज एक्सपेंसिव होती है। बट टीम study iq मानती है कि हमें एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाना है, राइट। तो इसमें आपको अगर कुछ पैसे सेव करने हैं, if you want to save some money, तो उसके लिए यू हैव अ कोड, आप यूज करो C S live. C S live एक ऐसा कोड है जो study iq के सभी कोर्सेज में आपको हाईएस्ट पॉसिबल डिस्काउंट दे देगा। So use this code, enrol in the course, और अगले एग्जाम जो बहुत ज्यादा दूर नहीं है आपका, उसकी भरपूर तैयारी कर लीजिए। अब ये तो बातें हो गई कोर्स की।
इस वीडियो में जो हम डिस्कशन करेंगे उसका पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाएगा इस टेलीग्राम चैनल पे, चंदन लर्निंग पे, and this is my Instagram handle, ठीक है। अभी तक किसी ने कनेक्ट नहीं किया तो कनेक्ट कर लो। अब हम मुद्दे पे आते हैं, ठीक है। ये एनरोलमेंट एनरोलमेंट की बात हो गई। आ, मेरा काम था आपको इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में मदद करना। सो इन्फॉर्म्ड डिसीजन में इन्फॉर्म्ड एक कीवर्ड है, बिना इन्फॉर्मेशन के तो बात बनती नहीं, ठीक है। तो इसलिए इन्फॉर्मेशन मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक सही निर्णय लेने में काफी काम आएगी, ठीक है। कोई क्वेरीज हो तो आप Chandan dot Sharma at study I Q dot com पे मेल भी कर सकते हैं। चलिए, कांग्रेस की हम बात कर रहे हैं तो कांग्रेस का ओरिजिन जो था उसके पीछे एक बड़ी ही दिलचस्प कहानी है। दरअसल हुआ यह था कि रिवोल्ट ऑफ 1857 के बाद अंग्रेजों को दिख गया था कि अगर हमने भारतीयों के निजी स्फेयर में, ठीक है, उनके निजी एस्पेक्ट्स में, उनकी निजी जिंदगी में ज्यादा हस्तक्षेप किया तो बगावत हो सकती है। इसी के साथ साथ उन्हें यह भी पता था कि भारतीयों में वो कैपेबिलिटी है जिससे कि वो हमें खदेड़ कर बाहर निकाल सकते हैं। तो अंग्रेज चाहते थे कि इससे पहले भारतीयों में कोई रिजेंटमेंट या उनके अंदर कोई आक्रोश ज्वालामुखी की तरह फट जाए, हमें ये पता लगता रहे कि ये चल क्या रहा है इनके मन में। कोई भी पॉलिटिकल मूवमेंट हो तो उसके बारे में हमें पता लगता रहे क्या मूवमेंट चल रही है। तो इसके लिए उन्होंने सोचा कि हमें एक ऐसी एसोसिएशन को फॉर्म करना चाहिए जो लॉयल होगी ब्रिटिश क्राउन के, ठीक है, लेकिन उनके जरिए हम लोगों का ओपिनियन जान सकेंगे। अगर कोई ऐसा मुद्दा है जो लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, उसके लिए टाइमली हम कोई सोल्यूशन दे देंगे, छोटा सा कोई लॉलीपॉप दे देंगे, कोई कंसेशन दे देंगे, जिससे कि लोगों का आक्रोश ठंडा हो जाए और हम अपना राज बरकरार रखें। 1857 की ये क्रांति ने, आपको पता है कि अंग्रेजी साम्राज्य की जड़ें हिला दी थी, यहां तक कि ईस्ट इंडिया कंपनी को खदेड़ दिया था। तो इस सोच के साथ, ठीक है, उस समय के जो वाइसराय थे, लॉर्ड कौन थे? डफर इंसान थे? नहीं नहीं, डफर इंसान नहीं थे, बट हाँ, याद करने के लिए कि उस समय कांग्रेस के बर्थ के समय कौन वाइसराय थे, Lord Dufferin was the viceroy, ठीक है, इनका नाम है डफरिन, ठीक है, ये वाइसराय थे, ठीक है। तो इन्होंने डिसाइड किया कि ऐसी एसोसिएशन बनानी चाहिए जो लॉयल हो अंग्रेजों के प्रति और इंडियंस का ओपिनियन पता लगता रहे, ठीक है। इसी के चलते इन्होंने मदद दी एक रिटायर्ड इंडियन सिविल सर्वेंट के ऑफिसर की, ठीक है, एक रिटायर्ड आईसीएस अफसर की मदद ली जिसका नाम था एओ ह्यूम, ठीक है। एओ ह्यूम का भी यही कहना था, यही मानना था कि हमें एक ऐसी एसोसिएशन बनानी चाहिए जो सेफ्टी वाल्व का काम करेगी। जैसे प्रेशर कुकर में कुकर की सीटी होती है, जब प्रेशर कुकर में प्रेशर बढ़ जाता है ये सीटी बजती है, रिलीज हो जाता है प्रेशर और हमारा खाना बड़े अच्छे से पकता है। उसी स्वादिष्ट डिश की तरह अंग्रेज चाहते थे हम अपना शासन चला पाए, ठीक है। On the other hand Indian nationalist भी कुछ सोच रहे थे। इंडियन नेशनलिस्ट का मानना था कि हमें पॉलिटिकल पॉलिटिकली मोबिलाइज होना चाहिए और हमारे लोग या हमारे लोगों ने जो 1857 का क्रांति की उसमें वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए, अंग्रेजों को पूरी तरह बाहर इसलिए नहीं निकाल पाए क्योंकि पॉलिटिकली वो यूनाइटेड नहीं थे, उनकी विचारधारा यूनाइटेड नहीं थी। उन्हें ये नहीं पता था कि जब अंग्रेज जाएंगे तो उसके बदले में जो नया भारत बनेगा वो किस प्रकार का बनेगा। तो इस पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन के लिए वो भी एक एसोसिएशन बनाना चाहते थे, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट में। तो इनको लगा कि ये मौका सही है, ठीक है। ए ओ ह्यूम ने काफी सारे हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स को अप्रोच करना स्टार्ट कर दिया था, तो यहाँ पर इन सबको लगा कि ये मौका सही है कि हम ऐसी एसोसिएशन बना सकते हैं जिससे कि हम लोगों के बीच में थोड़ा सा अपना मुद्दा रख सकें, ठीक है, अवेयर अवेयरनेस जनरेट कर सकें, अंग्रेज जहां पर गलत करते हैं उनके खिलाफ मुहिम चला सकें, लेकिन हम शक नहीं चाहते। तो ये बेस्ट तरीका है कि ए ओ ह्यूम के इस एसोसिएशन बनाने के प्रस्ताव को यूज कर लिया जाए और हम ये दिखाएंगे कि हम ब्रिटिश क्राउन के लॉयल हैं, लेकिन हमारा मेन मुद्दा नेशनल इंटरेस्ट में ही रहेगा, राइट। <coughs> तो ये जो कैरेक्टर है ना कांग्रेस के बर्थ का, इससे दो थ्योरीज रिलेटेड हैं, जो कि है सेफ्टी वाल्व थ्योरी और लाइटनिंग कंडक्टर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अंग्रेज कांग्रेस को सेफ्टी वॉल्व की तरह यूज करना चाहते थे ताकि 1857 की तरह इनका पटाखा ना फट जाए। ऑन द अदर हैंड हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स ए ओ ह्यूम को लाइटनिंग कंडक्टर की तरह यूज करना चाहते थे, ठीक है, ताकि ये पता रहे कि एक अंग्रेज भी शामिल था इस एसोसिएशन को बनाने में, तो हाँ फिर थोड़ा सा शक, सस्पिशन कम हो जाता है। सो कॉन्सिक्वेंटली कांग्रेस का जन्म हुआ और इसका पहला सेशन हुआ 1885 में, ठीक है, दिसंबर 28 1885 में इसका पहला सेशन हुआ गोकुलदास तेजपाल हॉल, जो कि संस्कृत कॉलेज में मौजूद है और ये बॉम्बे में है। इस सेशन को 72 डेलीगेट्स ने अटेंड भी किया था, ठीक है, 72 डेलीगेट्स ने अटेंड किया था और इस सेशन के बाद वाइसराय साहब के घर पे गार्डन पार्टी भी हुई थी इन डेलीगेट्स की, ठीक है। तो यहां से आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से कांग्रेस अपने इनिशियल फेज में शक ताकि ना जनरेट हो, ये कोशिश कर रही है कि हम प्रो ब्रिटिश नजर आए। ये कहानी पूरी चल रही है। अब फर्स्ट सेशन की बात करते हैं। फर्स्ट सेशन के ऊपर हम थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान देंगे क्योंकि पहली सेशन के साथ ना जुड़ी हुई कुछ ऐसी चीजें हैं जो इस पर काफी अच्छे सवाल बन सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में तो आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। तो पहले सेशन को जो प्रिजाइड किया था वो किया था वोमेश चंद्र बैनर्जी ने। इनको वोमेश चंद्र बनर्जी भी कह दिया जाता है बंगाली एक्सेंट में, राइट। और जनरल सेक्रेटरी किसको बनाया गया? बड़ी लाजमी सी बात है, ए ओ ह्यूम को ही बनाएंगे। क्यों? क्योंकि शक नहीं करवाना। तो ए ओ ह्यूम बन गए जनरल सेक्रेटरी, डब्ल्यू सी बनर्जी बन गए प्रेसिडेंट। अब यहां पर 72 डेलीगेट्स मौजूद थे। अब इन सभी के नाम याद रखना थोड़ा सा टीडियस टास्क हो सकता है, तो हम दो ऐसे इंपॉर्टेंट लोगों के नाम मैं आपको बताना चाहूंगा जिन्होंने इस सेशन को अटेंड नहीं किया था, पहले सेशन को अटेंड नहीं किया था, और उसके पीछे बड़ा ही एक लॉजिकल रीजन भी है, राइट। तो किसने नहीं किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस। क्यों नहीं किया? क्या ऐसा था कि इनको अंग्रेजों से नफरत थी और ये कहते थे कि इनिशियली हमने नहीं ऐसी किसी एसोसिएशन के साथ जुड़ना जिसका जनरल सेक्रेटरी कोई अंग्रेज हो, या कोई और रीजन था? ये बहुत ही लॉजिकल और प्रैक्टिकल लोग थे। कांग्रेस के बनने से पहले भी सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने 1876 में इंडियन एसोसिएशन का गठन किया था।
इंडियन एसोसिएशन ऑलमोस्ट वही काम करने जा रही थी जो कांग्रेस ने आगे करना था, लेकिन कांग्रेस में हुआ ये बस कि क्योंकि ब्रिटिश की एफिलिएशन उसको मिल गई, अंग्रेजों के साथ अंग्रेजों का थोड़ा सा नाम जुड़ गया, ठीक है, तो उस पर शक कम किया जाएगा, जबकि ये ज्यादातर इंडियंस ही लीड कर रहे थे, तो ब्रिटिश सस्पिशन इनके अगेंस्ट थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है। अब 1876 में इस इंडियन एसोसिएशन को बनाने के बाद दोनों ने, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस ने डिसाइड किया कि हम इसको नेशन वाइड, इस आइडियोलॉजी, हमारी जो काम है, हमारी आइडियोलॉजी है, नेशन वाइड इसका विस्तार करेंगे। उसी के चलते इन्होंने first Indian National Conference, Indian National Conference को स्पॉन्सर किया। ये कॉन्फ्रेंस 1883 में हुई थी, दिसंबर 1883 में, और इन्होंने सेकेंड इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी ऐलान कर दिया था जो था दिसंबर 1885 में। तो क्योंकि Indian National Conference, second Indian National Conference दिसंबर 1885 में स्पॉन्सर की जा रही थी, ऑर्गेनाइज की जा रही थी, और सुरेंद्रनाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस उस कॉन्फ्रेंस के मेन आर्किटेक्ट्स थे, इस वजह से वो वहां पर बिजी थे और इस सेशन को अटेंड नहीं कर पाए। उम्मीद करता हूं कि आपको फैक्ट काफी इंटरेस्टिंग लगा। If you find this fact interesting, do give a like to this video और कमेंट भी कोई प्यारा सा कर देना, और जितना शेयर कर सकते हो इस वीडियो को वो भी करो, ठीक है। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, सो why not, ठीक है। <coughs> तो ये कहानी आपको बता दी सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस की, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट सेशन में दोस्तों 72 डेलीगेट्स, राइट, 72 डेलीगेट्स मौजूद थे, जिसमें से 39 लॉयर्स थे, और लॉ की जानकारी रखने वाले लोग जनरली कांग्रेस में डोमिनेट ही किए हैं। ये आगे के सेशंस में भी ऐसा ही होगा कि 39, नॉट 39, बेसिकली ज़्यादातर लॉयर्स ही यहाँ पर रहेंगे। जिस प्रकार से ये पहला सेशन हुआ, एक बड़े ही स्ट्रिक्ट पार्लियामेंट्री फैशन में हुआ, क्योंकि लॉयर्स हैं, इनको पता है कि ब्रिटिश पार्लियामेंट कैसे काम करती है, ठीक है। All in the favour say aye aye, all in the favour, all against a resolution say nay nay, ऐसे बोलते हैं, ठीक है। आपको पता है पार्लियामेंट में कैसे प्रोसीडिंग्स चलती हैं। हाँ, वो नहीं कि ऐसे माइक घुमा के उड़ा के फेंक रहे हैं, वो नहीं था, वो तो बाद में आज़ादी के बाद होता है, ठीक है। बट यहाँ पर बड़े ही तरीके और सभ्य तरीके के साथ ये सेशन हुआ, और यहाँ पर तीन मेजर रेजोल्यूशंस पास हुई थी फर्स्ट सेशन में, ठीक है। इसमें पहली रेजोल्यूशन थी रॉयल कमीशन के अपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है। इसमें बेसिकली ये चाहते थे कि एक रॉयल कमीशन अपॉइंट किया जाए, यानी कि क्राउन अपने हैंड एंड सील के अंडर एक कमीशन का स्थापन करे जिसमें इंडियंस भी मौजूद हैं, और जिस प्रकार से ब्रिटिश इंडिया में राज कर रहे हैं उसके ऊपर एक रिपोर्ट तैयार करके क्राउन तक पहुंचाई जाए, ठीक है। सबसे पहला रेजोल्यूशन इस रॉयल कमीशन के फेवर में था। दूसरा रेजोल्यूशन था कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है, India Council for Secretary of State drain of wealth करता था, ठीक है, और इतना इसका एफिशिएंट एफिशिएंसी नहीं थी और ड्रेन ऑफ वेल्थ भी चलती थी, इसको अबॉलिश कर दिया जाए। और तीसरा रेजोल्यूशन था जो अपर बर्मा, जो कि म्यांमार है, ठीक है, हमारे नॉर्थ ईस्ट की तरफ में और टुवर्ड्स म्यांमार, अपर बर्मा के कुछ रीजन्स को अंग्रेजों ने एनेक्स किया था, ठीक है, तो इसको भी कंडेम किया गया था। ये तीन मेजर रेजोल्यूशंस पहले सेशन में लिए गए थे। अब let us सी कि हमसे सवाल कैसा पूछा जा सकता है। तो ये आपके सामने क्वेश्चन है, आपको यहां पर बताना है कि who among the following were not present at the first session of Indian National Congress, ठीक है, या फिर मैं इसको इंडियन कांग्रेस कहना चाहिए मुझे वैसे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट सेशन में Congress was Congress, national word इसका आगे जाके जुड़ा था इसके साथ, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस आगे जाकर national Congress, Indian National Congress बनी थी, पहले वो कांग्रेस ही थी, ठीक है। फर्स्ट कह रहे हैं William Wedderburn, then is John Jardine, Anand Mohan Bose, Surendranath Banerjee. कौन हो सकता है, ठीक है, आपको देख के लगेगा कोई अंग्रेजी होगा जो नहीं ज्वाइन किया होगा, ठीक है, तो आपको इन दोनों में से कोई लग रहा होगा। फिर आपको लगेगा कि नहीं वेडरबर्न तो एक बार प्रेसिडेंट भी बना होगा, शायद ये नहीं है, तो टू ओनली होना चाहिए answer, but the correct answer is three and four, C is the correct answer, ठीक है। इसकी कहानी मैं बता चुका हूं और ऐसा क्वेश्चन अब एग्जाम में अगर आ गया आप बड़े ही मजे से, बड़े ही प्यार से उसको सॉल्व कर पाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट सेशन में डब्ल्यू सी बनर्जी प्रेसिडेंट थे, तो ये सवाल पूछ रहा है जनरल सेक्रेटरी कौन थे, वो थे A O Hume. A O Hume was the general secretary in the first session of Congress, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। एक और क्वेश्चन करते हैं, तीन मेजर रेजोल्यूशंस पास हुई थी फर्स्ट सेशन को लेकर, ठीक है, तो फर्स्ट सेशन में तीन मेजर रेजोल्यूशन पास हुई थी, तो यहां पर जो तीन आपको आइटम्स दे रखी हैं इसमें से जो रेजोल्यूशन नहीं पास की गई थी, ठीक है, वो कौन सी थी, वो थी कि condemning the British crown for drain of wealth, ठीक है, तो ये आंसर बी बनेगा। स्टार्टिंग में कांग्रेस बड़े ही केयरफुली काम करती थी, किसी भी अपनी बात को रखने से पहले वो ये ध्यान रखती थी कि हम एंटी गवर्नमेंट ना दिखें, कि ऐसा ना हो कि हमने जो आंदोलन स्टार्ट करना है इंडिया के फ्रीडम के लिए वो शुरू होने से पहले ही दब जाए। तो इसका आंसर ऑप्शन बी रहेगा, B will be the correct answer, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले ना, अब बाकी के इंपॉर्टेंट सेशंस को करना है, इससे बढ़, आगे बढ़ने से पहले एक फटाफट एक क्विक इन्फॉर्मेशन आपको और दे दूं। आप में से बहुत से बच्चे हो सकता है कि अभी कॉलेज या जॉब में व्यस्त हों, ठीक है, तो आपको 2024 की जगह maybe 2025 is the better option for you, ठीक है, क्योंकि देखो मेहनत या आवर्स तो उतने ही लगाने पड़ेंगे आपको, राइट, कि अगर आपको डेली आठ घंटे पढ़ना है लेकिन आप आठ नहीं चार घंटे ही पढ़ पा रहे हो इंक्लूडिंग द क्लासेस, तो उस केस में आपको 2024 की जगह 25 को टारगेट करना चाहिए, ठीक है, तो दो साल के समय में उतनी ही पढ़ाई आप कर पाओगे। तो आपके लिए टीम study iq ने बिल्कुल वैसा ही कोर्स जैसा P2I है आपके लिए भी इनिशिएट किया है, ठीक है, सारे फीचर्स सेम है, इसमें कुछ एडिशनल चीजें हैं कि जैसे वैलिडिटी इसकी तीन साल की है, आज अगर एनरोल करते हो 2026 तक ये कोर्स आपके पास रहेगा। एंड सेकेंडली <clears throat> सेकेंडली इसमें जो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स है वो 2025 का तो मिलेगा ही, क्योंकि ये 2025 को कोर्स टारगेट कर रहा है, लेकिन उसी के साथ साथ अगर आपका मन बनता है 2024 के प्रीलिम्स को टारगेट करने का तो 2024 का प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक स्पेशल फीचर है, तो ये जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता रहा हूँ, जो 25 को टारगेट कर रहे हैं 2025 को, उनके लिए काफी काम आ सकता है ये कोर्स, राइट। तो अगेन इसमें अगर आपको इनरोल करना है तो और अपने थोड़े पैसे बचाना चाहते हैं तो यूज करें कोड सी एस लाइव एंड इससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए <clears throat> हम अब कांग्रेस के अगले इंपॉर्टेंट सेशंस करते हैं। अब सेकंड सेशन 1886 में हुआ, फर्स्ट सेशन बॉम्बे में हुआ और उसके बाद इन्होंने ये डिसाइड किया कि जिस जगह पे हम, हम ना अलग-अलग जगहों पर सेशन करते रहेंगे पैन इंडिया में, ठीक है। आज अगर मान लो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में सेशन हुआ था तो अगला सेशन किसी ईस्ट इंडिया की तरफ कर देंगे, तो कैलकाटा में, बंगाल प्रेसिडेंसी में कर देंगे, ठीक है। सिमिलरली फिर मद्रास में हो जाएगा एंड सो ऑन, ताकि पैन इंडिया कैरेक्टर इसका बना रहे। दूसरी चीज इन्होंने डिसाइड की कि जिस जगह पर, जिस प्रोविंस में <clears throat> ये सेशन हो रहा है तो वहां पे जिस प्रेसिडेंसी में सेशन हो रहा है वहीं की प्रेसिडेंसी का प्रेसिडेंट नहीं चुना जाएगा, कोई और चुना जाएगा। तो कैलकाटा में 1886 का सेशन हुआ, यहां पर दादा भाई नौरोजी जो कि बॉम्बे प्रोविंस को बिलोंग करते थे वो प्रेसिडेंट बने and Dadabhai Naoroji was the first Parsi president of Indian National Congress. 1887 का सेशन मद्रास में हुआ, ठीक है, 1887 का सेशन मद्रास में हुआ और यहां पे प्रेजाइड किए बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी बने first Muslim president of Congress. और फोर्थ सेशन, ठीक है, ये 1888 में हुआ, ये हुआ इलाहाबाद में, यूनाइटेड प्रोविंसेस में, ठीक है। तो आप देख सकते हो चा, पहले चारों सेशंस में रिलीजन भी अलग हैं, प्रोविंसेस भी अलग हैं और लोग भी अलग हैं, ठीक है। तो पैन इंडिया कैरेक्टर यहाँ पे कहीं ना कहीं दिखाने की कोशिश कर रही है कांग्रेस, ठीक है। तो यहाँ पे इलाहाबाद के सेशन में जॉर्ज यूल ये बने, ठीक है, जॉर्ज यूल बने, राइट। ये आ, ये जो प्रेसिडेंसी थी जॉर्ज यूल के पास आई और ये फर्स्ट क्रिश्चियन प्रेसिडेंट बने, ठीक है। I apologise for this error, he was the first Christian president, ठीक है। I apologise for this and rest assured ये जब आपको टेलीग्राम पे पीडीएफ मिलेगा ये बिल्कुल करेक्ट होके मिलेगा, ठीक है। <clears throat> तो इसके प्रेसिडेंट कौन थे? George Yule. अगले सेशंस की बात करें, अब इंपॉर्टेंट सेशंस की तरफ हम जाएंगे, ठीक है। देखो सेशंस तो बहुत सारे हैं, सभी को रट्टा लगाना थोड़ा सा डिफिकल्ट भी होता है, याद भी नहीं होते, तो हम अपनी एनर्जी को इस सेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशंस की तरफ लगाएंगे, ठीक है। तो 1891 का सेशन ये नागपुर में हुआ, ठीक है। 1891 का सेशन नागपुर में हुआ और किसने प्रेजाइड किया? आनंद चार्लू ने, ठीक है, पी आनंद चार्लू। तो नागपुर में भी ए एन, यहां पर भी ए एन, ऐसे भी याद कर सकते हो कि 1891 का सेशन। अब इस सेशन की खास बात क्या है, ठीक है, ए एन ए एन कह रहा हूं मैं, तो एन ए लगा दोगे तो ये नेशनल वर्ड बन गया, ठीक है। ऐसी सिली ट्रिक्स यूज करनी पड़ती हैं कई बार दिमाग को ट्रेन करने के लिए। तो नेशनल वर्ड कांग्रेस के साथ जुड़ गया और अब कांग्रेस इंडियन नेशनल कांग्रेस के लाई जानी शुरू हो गई, ठीक है। तो ये चीज इसके छह साल बाद हुई, ठीक है। दिस थिंग हैपेंड आफ्टर 1885 के बाद सिक्स इयर्स बाद ये डेवलपमेंट यहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी चीजें ये समझ लग रही हैं, ठीक है। आई स्ट्रांगली होप कि चीजें आपको बहुत क्लियरली, एकदम एब्सोल्यूट क्रिस्टल क्लियर तरीके से you are able to understand these things, ठीक है। सो इसमें <clears throat> 1896 का सेशन एक्स्ट्रा स्पेशल है, ठीक है। 1896 का session is going to be an extra special session, क्योंकि यहां पर हम एक और डेवलपमेंट देखते हैं, ठीक है। पहले तो रहमतुल्लाह सयानी, इन्होंने इसको प्रिजाइड किया। वंदे मातरम जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम सॉन्ग भी था स्वदेशी मूवमेंट का, वो फर्स्ट टाइम जब हमारे नेशनल मूवमेंट के कॉन्टेक्स्ट में उसको गाया गया, ठीक है, और अदरवाइज भी फर्स्ट टाइम जो उसको गाया गया गीत बनाकर, तो वो 1896 का सेशन था। वंदे मातरम आनंद मठ से लिया गया है और आनंद मठ को बंकिम चंद्र चैटर्जी ने लिखा है। बंकिम चंद्र चैटर्जी ने सिर्फ ये पोइम लिखी थी, उसको जो उसका सांगीतिक रूप जो दिया गया था वो दिया था जादूनाथ भट्टाचार्य ने, ठीक है। जादूनाथ भट्टाचार्य ने उसको संगीत का रूप दिया, उसको ट्यून दी, ठीक है। तो <clears throat> ये फैक्ट भी आपके एग्जाम में काम आ सकते हैं। इसके बाद 1905 का सेशन इंपॉर्टेंट है। गोपाल कृष्ण गोखले ने प्रिजाइड किया, बनारस में हुआ ये, ठीक है। <clears throat> गोपा, गोपाल कृष्ण गोखले बॉम्बे प्रेसिडेंसी के थे, तो बनारस यूनाइटेड प्रोविंसेस में है, तो ऑब्वियसली ये प्रिजाइड कर सकते हैं। यहां पर बंगाल पार्टीशन के अगेंस्ट रिजेंटमेंट पास की गई, राइट। 1906 का सेशन, ये बड़ा दिलचस्प सेशन है। यहां पर ना मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में दरार पैदा होनी शुरू हो गई थी, ठीक है। और जो कांग्रेस का स्प्लिट है वो यहां पर हो सकता था, राइट। लेकिन क्योंकि दादा भाई नौरोजी को <clears throat> सभी लोग पूजनीय मानते थे, तो इस स्प्लिट को इस पर्टिकुलर सेशन के लिए फिलहाल एक साल के लिए डिले कर दिया गया, क्योंकि दादा भाई नौरोजी को प्रेसिडेंट बना दिया, राइट। और कुछ एक्सट्रीमिस्ट की कुछ डिमांड्स को भी एक्सेप्ट कर लिया गया, ठीक है। यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि या तो बाल गंगाधर तिलक या फिर लाला लाजपत राय में से कोई प्रेसिडेंट बने, ठीक है। तो फिलहाल उन्होंने <clears throat> इसलिए सेशन भी मतलब कैलकाटा में सेशन था तो वो ये बन भी सकते थे, लेकिन दादा भाई नौरोजी को प्रेसिडेंट बना के वो स्प्लिट अवॉइड करने की कोशिश की गई। तीन बहुत इंपॉर्टेंट रेजोल्यूशंस यहाँ पे पास हुई, इस पर यूपीएससी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आ चुका है। ये तीन इंपॉर्टेंट रेजोल्यूशंस थी कि इन्होंने स्वदेशी को एक्सेप्ट किया, ठीक है, बॉयकॉट को भी एक्सेप्ट किया और एक नेशनल एजुकेशन का प्रोग्राम भी पास कर दिया, राइट। इसका ऑब्जेक्टिव यही था कि जब हम बॉयकॉट करेंगे बंगाल पार्टीशन के खिलाफ, ठीक है, तो लोग अगर स्कूलों को छोड़ेंगे तो उनको नेशनल एजुकेशन की जरूरत पड़ेगी। For that purpose national education programme it was passed at this session. अब दिलचस्पी वाली चीज 1907 का सेशन, ठीक है। तो आप सब जो लोग वेट कर रहे हैं 1907 के सेशन में कि ऐसा क्या हुआ था, वो सुन लो। <clears throat> देखो, ऐसा हुआ था कि 1906 के सेशन के बाद ना, क्योंकि कांग्रेस अभी भी प्रेयर पिटीशन प्रोटेस्ट के मोड में चल रही थी, बहुत ज़्यादा अचीवमेंट्स उसकी नहीं थी, ठीक है। अंग्रेजों के कानों पे जूं नहीं रेंग रही थी, बंगाल पार्टीशन अनाउंस हो चुकी थी, स्वदेशी मूवमेंट भी उसका भी मोमेंटम पकड़ रहा था, राइट। और यहाँ पर वो चाहते थे कि जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जो पॉलिसीज बता रहे हैं, जिस जो रास्ता वो दिखा रहे हैं, उसको फॉलो किया जाए, राइट। कॉन्सिक्वेंटली मॉडरेट्स के सपोर्टर्स और एक्सट्रीमिस्ट के सपोर्टर्स, इनमें आपस में भिड़ंत होने की एक बहुत हाई प्रोबेबिलिटी थी। तो जब 1907 का सेशन, ठीक है, 1907, ठीक है, और सूरत 7 एंड 7 ये भी आप लिंक कर लोगे, तो यहां पर अगेन कोशिश यही थी एक्सट्रीमिस्ट की कि लाला लाजपत राय या बाल गंगाधर तिलक में से कोई प्रेसिडेंट बने, और मॉडरेट्स ने भी जानबूझकर सूरत में रखवाया सेशन, क्योंकि सूरत उस समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी का था तो बाल गंगाधर तिलक नहीं बन सकते थे प्रेसिडेंट, लेकिन <clears throat> Lala Lajpat Rai के बनने के चांसेस थे, ठीक है। वोटिंग हुई, रास बिहारी घोष प्रेसिडेंट बनने वाले थे, लेकिन उसी समय पहले लाला लाजपत राय ने स्पीच पढ़नी स्टार्ट कर दी प्रेसिडेंट की, ठीक है। और जब ऐसा हुआ तो भीड़ में से एक जूता निकल के आया। हिस्टोरियंस का मानना है कि शायद वो लाला लाजपत राय की तरफ टारगेट किया जा रहा था, बट हुआ ये कि सबसे पहले वो सुरेंद्रनाथ बैनर्जी के शरीर के किसी अंग पे लगा, ठीक है, और वहां से टप्पा खाते हुए वो लगा जाके फिरोज शाह मेहता के मुंह पर। ऐसे चलते बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज ड्रामा शुरू हो गया, सारे सपोर्टर्स आपस में भिड़ना शुरू हो गए। मॉडरेट्स ने पुलिस को बुलाया, पुलिस ने एक्सट्रीमिस्ट को पकड़ पकड़ के अंदर डाल दिया, ठीक है, अपनी जो वैन साथ लेके आए थे वो अरेस्ट कर लिया गया उनको। एक दूसरे पर विश्वास बिल्कुल खत्म हो गया और यहां पर सूरत स्प्लिट हो गया, ठीक है, सूरत स्प्लिट यानी कि कांग्रेस स्प्लिट हो गई, ठीक है। तो 1907 का ये सेशन इस चीज के लिए जाना जाता है, राइट। 1911 में जाकर फिर, ठीक है, अब जो है कांग्रेस में मॉडरेट्स ही डोमिनेट करेंगे और हमारी आगे की फ्रीडम स्ट्रगल जो है आ, वो एक तरीके से थोड़ी कमजोर होगी, लेकिन ये दोबारा रिवाइव भी होगी। अब 1911 में एक इंपॉर्टेंट सेशन हुआ था, इस सेशन में भी एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई थी, ठीक है। देखो जन गण मन, ठीक है, जन गण मन, तो आप ये समझ लो कि 1911 की जो वन है ये जन है, दो लोग हैं एकदम ऐसे स्ट्रेट खड़े होके नेशनल एंथम गा रहे हैं, ठीक है। तो यहां से आप याद रख सकते हो कि 1911 का सेशन जन गण मन यहां पर सिंग किया गया था सबसे पहली बार। जन गण मन को रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था, ये हम सब जानते हैं, ठीक है। और पहली बार कांग्रेस के सेशन में इसको यहां पर गाया गया था, ठीक है। ये सेशन कैलकाटा में हुआ था और पंडित भीषण नारायण दास इसके प्रेसिडेंट ने प्रेसिडेंट थे, भीषण नारायण धर, ठीक है, नॉट दास, धर। आगे बढ़ते हैं, अब आगे कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस को मैं थोड़ा क्विकली आपके साथ डिस्कस करूंगा। 1916 का लखनऊ सेशन काफी इंपॉर्टेंट है। लखनऊ सेशन में लखनऊ पैक्ट हुआ था, ठीक है, और इसके प्रेसिडेंट जो थे वो थे अंबिका चरण मजुमदार, एसी मजुमदार, ठीक है। तो पैक्ट एसी चला के साइन किया गया, ठीक है, तो एसी मजुमदार इसके प्रेसिडेंट बन गए। ये पैक्ट कांग्रेस और मुस्लिम लीग में भी था, ठीक है, और कांग्रेस के एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के बीच में भी था, ठीक है, क्योंकि यहां पर डिसाइड किया था <clears throat> कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग कॉमन पेज पे अपना एक एजेंडा, नेशनल एजेंडा स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और एक्सट्रीमिस्ट मॉडरेट्स भी यहाँ पर यूनाइट हो गए, ठीक है। ये मेन फ्रीडम स्ट्रगल की जब हम कहानी पढ़ते हैं उसमें भी हम फिर फर्दर देखते हैं कि इस पैक्ट से आगे क्या डेवलपमेंट हुई थी। अब इस पैक्ट में एनी बेसेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, ठीक है, और यहाँ पर बेसिकली होम रूल लीग का भी एक समय चल रहा था, उससे इंप्रेस होकर भी कई मॉडरेट्स ने ये कहा कि हमें जुड़ना चाहिए, एक्सट्रीमिस्ट अपने भाइयों को वापस शामिल कर लेना चाहिए। एनी बेसेंट ने एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे रोल प्ले किया, इसी के चलते एनी बेसेंट को सम्मानित करने के लिए कैलकाटा के सेशन में उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया। और कांग्रेस की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू नहीं। She will be first Indian women to preside, she was the first women to preside. और आप सब जानते हैं एनी बेसेंट के हेडक्वार्टर्स जो थियोसॉफिकल सोसाइटी के थे वो मद्रास में थे, इसलिए कैलकाटा के सेशन में इनका प्रेसिडेंट बनना भी पॉसिबल था। उम्मीद करता हूं कि ये फैक्ट आपको समझ लग गया, याद भी रहेगा। इसके बाद 1920 का सेशन काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लाला लाजपत राय यहाँ के प्रेसिडेंट थे, ये एक स्पेशल सेशन था और इस सेशन में गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन, ठीक है, नॉन कोऑपरेशन हम फ्रीडम स्ट्रगल में भी पढ़ते हैं, हालांकि उसका फैसला पहले ही हो गया था, कांग्रेस का अप्रूवल बाद में आया था, ठीक है, उससे पहले नॉन कोऑपरेशन को ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी ने कर दिया था प्रपोज, लेकिन कांग्रेस की मंजूरी, कांग्रेस का ठप्पा यहां पर लगा था, ठीक है। तो यहां पे गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन को प्रपोज किया था, राइट। ये स्पेशल सेशन था, ठीक है। 1920 में याद रखना दो सेशंस हुए थे, तो दिसंबर वाले सेशंस कांग्रेस के मेन सेशंस थे, इधर प्रपोज किया। और 1920 के सेशन में नागपुर सी विजय राघवाचार्य के प्रेसिडेंसी के टाइम पर formal resolution to initiate non cooperation by Congress वो अप्रूव हो गई, ठीक है। इससे पहले भी चल रही थी, लेकिन यहां पर कांग्रेस का ठप्पा 1920 के नागपुर के सेशन में लग गया, ठीक है। तो non cooperation, N for non cooperation, N for Nagpur, ठीक है, नागपुर और सी विजय राघवाचार्य, ठीक है। हमने अंग्रेजों के खिलाफ विजय लेनी थी, राइट, नॉन कोऑपरेशन से, तो सी विजय राघवाचार्य ने कॉन्स्टिट्यूट ये प्रिजाइड किया था। यहां पर नया कॉन्स्टिट्यूशन भी मिला था कांग्रेस को, जिसकी वजह से कांग्रेस अभी तक मास कैरेक्टर में आई नहीं थी, ठीक है। तो ये पहली बार हुआ था कि नए कॉन्स्टिट्यूशन के चलते रजिस्ट्रेशन फीस को काफी कम कर दिया गया और भर भर के लोग जुड़ना शुरू हो गए। इसके बाद अब कांग्रेस अपना मास कैरेक्टर पकड़ेगी। इसके बाद 1921 का अहमदाबाद का सेशन, ठीक है, ये भी अपने आप में बड़ा दिलचस्प है, ठीक है। 1921 2 1, ठीक है, तो नंबर 2 जो था वो नंबर 1 बन गया। इसका क्या मतलब? यहां पर दोस्तों ऐसा था कि सी आर दास ने प्रेसिडेंट बनना था, लेकिन नॉन कोऑपरेशन में अपनी एक्टिविटीज के चलते सी आर दास जेल में थे, प्रिजन में थे, तो उनके नंबर 2, ठीक है, हाकिम अजमल खान, ये बन गए एक्टिंग प्रेसिडेंट, ठीक है। तो two, number two number one बन गया, ठीक है, यानी कि नंबर 2 ये वाई प्रेसिडेंट बन गया। तो 1921 का सेशन अहमदाबाद का, हाकिम अजमल खान ये acting president, and who was number 1, C R Das, he was the president, ठीक है। फिर सी आर दास बाहर निकल गए, इन्होंने कहा कि मैंने भी प्रेजाइड करना है। तो अगला सेशन 1922 में हाकिम अजमल खान को बोला कि आप गया, मैं आ गया, ठीक है। तो गया सेशन में सी आर दास प्रेसिडेंट बन गए, राइट। 1923 में काकीनाडा में सेशन हुआ मौलाना मोहम्मद अली की प्रेसिडेंसी के अंदर। यहां पर ऑल इंडिया खादी बोर्ड का संस्थापन हुआ। आप सब जानते हैं कि खादी हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इसको प्रचलित करने के लिए, अलग अलग जगह पर कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज को बढ़ावा देने के लिए, लोगों के बीच में खादी को पॉपुलराइज करने के लिए कि अपनी खादी खुद स्पिन करना सब सीख जाएं, तो ऑल इंडिया खादी बोर्ड का संस्थापन 1923 के सेशन में इसका संस्थापन हो गया। 1923 का दिल्ली का सेशन मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ने लिया, ठीक है। ये एक स्पेशल सेशन था, यानी कि दिसंबर में नहीं, ये बीच में जाके हुआ था, जून जुलाई के आसपास इसका बेसिकली ये सेशन रहा था, राइट। और यहाँ पर मौलाना आजाद ये यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने to preside a Congress session. आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि who was the youngest president ever to preside a Congress session. Options में जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस भी होगा। No doubt they were young, but Maulana Abul Kalam Azad जब यहां पर प्रेसिडेंट बने थे, ही वॉज द यंगेस्ट, ठीक है। ये चीज भी आपको याद रखनी है, फैक्ट पूछा जा सकता है, ठीक है, फैक्चुअल चीजें हैं तो ये याद रहेंगी तो अच्छा रहेगा। फिर 1924 का सेशन अपने आप में बड़ा ही सही है, ठीक है, इसकी बात हमने एक पिछले वीडियो में भी की थी। 1924 का सेशन इकलौता ऐसा सेशन है जो महात्मा गांधी ने प्रिजाइड किया। कांग्रेस जैसी ऑर्गेनाइजेशन में महात्मा गांधी इतना से रखते थे, लेकिन कभी भी उन्होंने सेशन को प्रिजाइड नहीं किया था एक्सेप्ट फॉर 1924 सेशन। ये सेशन बेलगाम में हुआ था, ठीक है, and only session to be presided by Mahatma Gandhi. 1925 का सेशन ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। कानपुर में ये सेशन हुआ था, सरोजिनी नायडू प्रिजाइड कर रही थी और Sarojini Naidu first Indian women बनी to become the Congress president. इसके बाद छब्बीस, 1926 का गुवाहाटी का सेशन एस श्रीनिवास अयंगर ने प्रिजाइड किया और पहली बार खादी को कांग्रेस वर्कर्स के लिए कंपलसरी बना दिया गया यहां पर, ठीक है। 1926 का गुवाहाटी का सेशन, ठीक है, गुवाहाटी के सेशन में कंपलसरी कर दिया गया कि अगर आपने कांग्रेस में रहना है तो खादी वर्क कंपलसरी है, ठीक है। ये बेसिकली जब वो स्वराजिस्ट एंड नो चेंजेस की डिबेट चल रही थी तो ऐसा था कि ये नहीं चाहते थे कांग्रेस के मेन लीडर्स कि स्वराजिस्ट जो हैं वो को ऑप्ट हो जाएं, अंग्रेजों के पिट्ठू बन जाएं, तो उनको कहा कि अगर आपने करना है तो खादी वर्क भी साथ साथ करना पड़ेगा। So this was another important development related with 1926 Congress session Guwahati में एस श्रीनिवास अयंगर, ठीक है, आपने इसको याद रखना है। तो देखो इसमें ना चरखा चलाने वाली लेडीज का जो ग्रुप होता है उसको त्रिंजन कहा जाता है पंजाबी में। I don't know other भाषाओं में भी कुछ सिमिलर नाम ही होगा, ठीक है। तो अयंगर, त्रिंजन, ये नाम, ये साउंड थोड़ी सी सेम है, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। ये छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं दोस्तों, whichever works for you use that to remember such things. 1927 का सेशन मद्रास, ठीक है, M A M A Ansari, right, ये तो अपने आप में बड़ा आसान है। तो यहां पर इंडिपेंडेंस रेजोल्यूशन और साइमन कमीशन के बॉयकॉट का डिसीजन लिया गया था, ठीक है। 1927 आपको पता है साइमन कमीशन 1928 में आया था, राइट, ये हमें वैसे भी पता है। तो 1927 पिछले सेशन में उसको बॉयकॉट करने का निर्णय लिया गया। 28 का सेशन कैलकाटा में हुआ, पंडित मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पापा ने ये प्रिजाइड किया, ठीक है, और यहां पर नेहरू रिपोर्ट के ऊपर रेजोल्यूशंस पास की गई थी। 1929 का सेशन हिस्टोरिक सेशन रहा है, इसको बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको प्रिजाइड किया था। पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन यहां पर पास हुई थी, ठीक है, और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को भी बेसिकली उसका लॉन्च तो खैर जब वहाँ पे हम साबरमती आश्रम से निकलकर डांडी तक पहुँचे थे और वहाँ पर जब सॉल्ट लॉ ब्रेक किया था, that was the point जहाँ पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च हो गई थी। ठीक है, यहाँ पर रेजोल्यूशन, उसको लॉन्च करने का रेजोल्यूशन पास कर दिया गया कि अगर अंग्रेजों ने हमारी डिमांड्स नहीं मांगी तो हम लॉन्च कर देंगे। और 26 जनवरी को हमने इंडिपेंडेंस डे की तरह डिक्लेयर कर दिया कि अब से 26 जनवरी हम हर साल इंडिपेंडेंस डे की तरह सेलिब्रेट करेंगे। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। 1930 में कोई सेशन नहीं हुआ था, ठीक है, 1930 में कोई सेशन नहीं किया गया था और जवाहरलाल नेहरू प्रेसिडेंसी फॉलो कर रहे थे। ठीक है, ही continued as a president, तो कोई सेशन ही नहीं हुआ तो पुराना प्रेसिडेंट ही फिर प्रेसिडेंट रहता है। 1931 का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे कराची में हुआ था और यहाँ पे वल्लभ भाई पटेल ने इस सेशन को प्रिजाइड किया था। यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम को एक इसके ऊपर एक रेजोल्यूशन था, उसको पास कर दिया गया। ठीक है, और गांधी इरविन पैक्ट को भी यहाँ पर एंडोर्स कर दिया गया। ठीक है, तो 1930 का सेशन इसलिए भी नहीं हुआ था क्योंकि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्योंकि कानून तोड़े गए थे, मैंने बताया है नॉन कोऑपरेशन में कानून नहीं तोड़े जाते, सिविल डिसोबीडियंस में कानून तोड़े जाते हैं, इसलिए काफी लोग जेल में थे, इस वजह से 1930 का सेशन जो था वो हो ही नहीं पाया। ठीक है, यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स का रेजोल्यूशन पास हुआ और ये बेसिकली इसने हमें एक बेस, एक ब्लूप्रिंट दिया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट्स के लिए। ठीक है, जिससे बहुत ज्यादा इंस्पिरेशन डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भी ली। 32 का सेशन दिल्ली में हुआ। ठीक है, अब ये सेशन जो है ना ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सिर्फ जगह और इसके नाम याद रख सकते हो प्रेसिडेंट के, राइट। 34 का सेशन इंपॉर्टेंट है, ये बॉम्बे में हुआ था राजेंद्र प्रसाद के प्रेसिडेंसी के अंदर और यहां पर कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का निर्माण हुआ था। अगेन 35, 1935 में भी कोई सेशन यहां पर नहीं लिया गया था और राजेंद्र प्रसाद जी ने ही कंटिन्यू किया। 1936 में जवाहरलाल नेहरू फिर से प्रेसिडेंट बने, लखनऊ में ये सेशन हुआ और यहां पर प्रेसिडेंट ने <clears throat> कांग्रेस को सोशलिज्म को अपना एक उद्देश्य मान लिया जाए इसके लिए प्रोत्साहित किया। ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू, आप जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ये सोशलिज्म की आइडियोलॉजी से काफी प्रेरित थे, तो इन्होंने एनकरेज किया कि कांग्रेस भी इस पॉलिसी, इस आइडियोलॉजी को एक्सेप्ट करे। 37 का सेशन भी फैजपुर में जवाहरलाल नेहरू ही प्रेसिडेंट थे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि कम से कम तीन कांग्रेस के सेशंस में जवाहरलाल नेहरू प्रेजाइड कर रहे हैं। ठीक है, ये पहला सेशन था जो एक विलेज में हुआ। ठीक है, 1937 का session, this was the first session जो एक विलेज में लिया गया। उसके बाद 1938 का हरिपुरा सेशन आया, यहां पे सुभाष चंद्र बोस प्रेसिडेंट बने और सोशलिज्म की आइडियोलॉजी को फर्दर इंप्लीमेंट और एग्जीक्यूट करने के लिए उन्होंने नेशनल प्लानिंग कमेटी इसको सेटअप किया और अपने एक तरीके के उस समय के बेस्ट फ्रेंड जवाहरलाल नेहरू इनको बनाया उसका चेयरमैन। ठीक है, तो ये सोशलिज्म आइडियोलॉजी को कांग्रेस एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट कर रही है। 1939 में त्रिपुरी, 1939 के त्रिपुरी में सुभाष चंद्र बोस, राइट, इनको लोगों ने चुना था टू प्रिजाइड, बट ठीक है, ये पर्सनली अगर मैं बताऊं यार, मुझे भी बड़ा सुन के दुख होता है कि क्यों नहीं प्रिजाइड करने दिया गया। करने देते यार, क्या था इसमें, यूथ है, एनर्जी है, सही डायरेक्शन मिल सकती थी। यहां पर एक्चुअली क्या हुआ कि इन्होंने पिताबी सीतारामैया को डिफीट कर दिया था। लोगों ने सुभाष चंद्र बोस को चुना, पिताबी सीतारामैया को गांधी जी सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन ये हार गए थे इलेक्शन कांग्रेस में प्रेसिडेंट के, ठीक है। तो यहां पर गांधी जी और बोस की वर्ल्ड वॉर टू के समय पर फ्रीडम स्ट्रगल की क्या अप्रोच होनी चाहिए, इसमें मतभेद था, जिसके चलते सुभाष चंद्र बोस ने कहा कि हमारे रास्ते अलग हैं, ही सेपरेटेड, ठीक है, और the rest as you know is history, ठीक है। फिर वो आईएनए की कहानी, फॉरवर्ड ब्लॉक और बहुत सारी चीजें वो यहाँ पर शुरू हो जाती हैं, ठीक है। तो इन्होंने बाद में जाके फॉरवर्ड ब्लॉक भी बनाया बोस जी ने, और जो प्रेसिडेंट फिर बने त्रिपुरी सेशन के, ठीक है, इनको इनिशियली चूज किया गया था, राइट, लेकिन जो अल्टीमेटली जिन्होंने प्रिजाइड किया फिर इनके रिजाइन करने के बाद, वो थे राजेंद्र प्रसाद जी, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद जी ने यहां पर प्रिजाइड किया, राइट। तो सवाल ऐसा बन सकता है कि जब सुभाष चंद्र बोस चले गए तो क्या पताबी सीतारामैया ने प्रिजाइड किया था? नहीं, ये प्रिजाइड किया था राजेंद्र प्रसाद जी ने। 1940 का रामगढ़ सेशन जो था, ठीक है, ये मौलाना मौलाना आजाद ने इसको प्रिजाइड किया था, और इधर इंडिविजुअल सत्याग्रह की रेजोल्यूशन को पास कर दिया गया था, ठीक है। अब आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल थी, क्विट इंडिया से पहले इंडिविजुअल सत्याग्रह हुआ था, क्योंकि यहां पर लोगों को लग रहा था, कांग्रेस लीडर्स को लग रहा था कि लोग अभी रेडी नहीं है, ठीक है, और कांग्रेस में भी एक डिसयूनिटी है, तो इसलिए इंडिविजुअल लेवल पर आप सत्याग्रह कर लीजिए, तो उसकी रेजोल्यूशन यहां पर पास हुई थी। 1941 से लेकर 1945 के बीच <clears throat> सेशंस नहीं हुए थे, ठीक है। 1941 से लेकर 1945 के बीच में अगेन कांग्रेस के सेशंस नहीं हुए थे, और मौलाना आजाद ने ही इसको आगे कंटिन्यू किया एज प्रेसिडेंट, राइट। 46 में मेरठ में, 1946 में मेरठ में आचार्य जेबी कृपलानी ये प्रेसिडेंट बने। 47 में राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, और राजेंद्र प्रसाद एक तरीके से आजादी के हमारे आंदोलन के बीच में जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे उसमें ये <clears throat> लास्ट प्रेसिडेंट रहे थे, ठीक है। एंड 48 में doctor Pattabhi Sitaramayya, he was the president, ठीक है। सो दोस्तों, आजादी की लड़ाई में कांग्रेस के जो मेन प्रेसिडेंट्स, कांग्रेस का अस्तित्व कैसे बना, ये सारी चीजें हमने इस सेशन में की हैं, ठीक है। इस पर अनेकों तरह के सवाल आ सकते हैं, मैच करने को कहा जा सकता है कि ये सेशन है कौन सी जगह पे हुआ, प्रेसिडेंट और सेशन को मैच करने को कहा जा सकता है, प्रेसिडेंट, जगह और उसमें इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के ऊपर भी सवाल आ सकता है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये हमारा ये सेशन, ठीक है, ये कांग्रेस का सेशन तो नहीं है, ये study iq का सेशन है, ठीक है, जिसको आप लोग प्रिजाइड कर रहे हैं, क्योंकि ये सेशन आपके लिए है, मैं तो सिर्फ बोल रहा हूं, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपके द्वारा प्रिजाइड किया जा रहा ये सेशन आपके लिए बहुत यूजफुल और कारगर साबित हो, एंड ये बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट और आउटपुट लाके दे आपको आपके एग्जाम में। माय बेस्ट विशेस दोस्तों, और जितना जोर आप अपनी तैयारी में लगा रहे हैं, ईश्वर के भाई उतना ही जोर आपके साथ जुड़ जाए और आपको सक्सेस जरूर मिले। Wish you all the best, thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।